हम लोग बहुत टाइप के काम करते हैं। हर तरह के काम हर व्यक्ति करता है, बट जो भी काम किया जाए वो बहुत नीटनेस के साथ किया जाए, वो थोड़ा सा मुश्किल होता है। कुछ लोग काम पूरा कर लेते हैं बट वो नीटनेस उनके काम में नहीं आती है। sweter सभी महिलाएँ बन, बनाती हैं, बट जो sweter में सफाई आनी चाहिए वो बहुत कम लोगों के साथ होता है। तो आज मैं बताऊंगी आपको कि कैसे हम sweter की पट्टी को बहुत नीटनेस के साथ बनाएं और sweter को बिल्कुल रेडीमेड वाला लुक दें। ये, ये पट्टी जो हम स्कार्फ में भी बना सकते हैं, हम उसमें बटन पट्टी में भी बना सकते हैं इस तरह की सफाई के साथ, ये जो साइड है, और किसी भी sweter में बना सकते हैं ये इस पट्टी को। ये पट्टी हमने कैसे बनाई है ये मैं आपको आज बताती हूँ। ये पट्टी जो बहुत खूबसूरत लग रही है, ये तीन फंदों में है, केवल एक सिलाई के लास्ट वाले तीन फंदों में ये काम करना है। तीन फंदों में क्या करना है कि पहला फंदा हमें उल्टा बुनना है, उल्टा बना लिया। उसके बाद धागे को हमने पीछे कर दिया। पीछे करने के बाद जो एक दूसरा फंदा है वो बिना बुने उतार लेना है और फिर धागे को आगे करके तीसरा फंदा हमें फिर उल्टा बना लेना है। लास्ट के तीन फंदों में ये करना है काम। अब हम सेकंड सिलाई पे आ गए। जब हम ये सेकंड सिलाई पे आ गए तो यहाँ ये पूरी जो भी डिज़ाइन बनानी है वो बनाएंगे और लास्ट के तीन फंदों पर फिर से यही रिपीट करेंगे। तो इससे हमारी फिर इस तरह की ये पट्टी बन के तैयार होगी। तो अभी हमें यहाँ पे क्या करना है, जो पहला फंदा तो हमें बिना बुने उतारना ही है, जो कि जनरली सब करते हैं। उसके बाद दूसरा फंदा धागा पीछे करके जो हमने नहीं बुना था उसको अब बुन लेना है और तीसरा फंदा, फंदा भी बुन लेना है। इसके बाद ये पूरी सिलाई में जो भी डिज़ाइन डाली है वो डाल सक, डाल के आप बना सकते हो। इसके बाद यहाँ पर ये तीन फंदों में हमें फिर से डिज़ाइन बनानी है, यही पट्टी। तो हमारी पट्टी इस तरह की आके बन के तैयार होगी। ये लास्ट के तीन फंदों पर हमें इस पे काम करना है, तो हमारा ये इस तरह से बन के तैयार होगा। ये पट्टी आप स्कार्फ में भी डाल सकते हो, मफलर भी बना सकते हो, या फिर कोई sweter की बटन पट्टी बना रहे हो तो भी आप इसको बना सकते हो।